पहला जो कमेंट था वो सचिन सांगरा भाई का था, अच्छा सा कमेंट इन्होंने किया था। और इनका जो कमेंट था वो ग्रुप डी की जो ओल्ड पॉलिसी और जो न्यू पॉलिसी का जो मैटर है उससे रिलेटेड मैंने एक वीडियो बनाई थी, तो भाई ने उस उसके लिए thanks बोला है। तो सचिन सोंगर भाई welcome. ठीक है, पहला तो जो कमेंट था एक अच्छा सा कमेंट भाई ने किया था, तो ये था। अब जो हम कमेंट लेने जा रहे हैं that all are related to HSSC exams और जो एग्ज़ाम शेड्यूल हैं या वेटिंग रिजल्ट हैं उनसे रिलेटेड है। तो जो पहला ग्रुप डी से रिलेटेड कई भाइयों ने पूछा है, ग्रुप डी की जो सेकंड वेटिंग लिस्ट है अठारह अठारह हज़ार दो सौ अठारह की जो लिस्ट लग चुकी थी, फिर एक वेटिंग लिस्ट लगी थी, एक वेटिंग लिस्ट की और अब चांसेस हैं, तो उसके बारे में कई भाइयों के कमेंट है, उन पहले उनके नाम बताना चाहता हूँ मैं, क्योंकि मैंने कहा था कि भी आपके नाम भी ज़रूर बताऊँगा मैं। तो सबसे पहले है जसविंदर सिंह सांबी भाई ने, ठीक है, तो इनने इनका ये सवाल था, सेम सवाल है सभी का। विक्रांत भाई का है और मुकेश जांगड़ा, प्रदीप कुमारी, सत्यम पुरम कॉलोनी झारो, अमित राणा, सुरेश कुमार, हरिपाल राठी, मुकेश कुमार, इन सभी भाइयों का कमेंट था वो था ग्रुप डी वेटिंग से रिलेटेड। तो दोस्तों ग्रुप डी वेटिंग की जो लिस्ट है वो धमाका होने वाला है। हंड्रेड एंड वन परसेंट चांस है कि तीस नवंबर से पहले आपको आपको पता भी नहीं चलेगा, दूसरे ही बताएंगे भी आपका रिजल्ट आ गया है। तो ये धमाका बिल्कुल होने वाला है। इन सारे भाइयों का कमेंट था। और जसविंदर सिंह सामी ने थोड़ा सा और पूछा था कि मेरे इतने नंबर हैं, उन्होंने नंबर बताए थे, क्या मेरा सिलेक्शन हो सकता है। तो इसमें पहले प्रोसेस क्या होती है, पहले जिनका नाम वेटिंग में है उनको लिया जाता है, यानी जो वेटिंग रिजल्ट के टाइम वेटिंग में जिनका नाम है। इसके बाद बिल्कुल आगे यदि पोस्ट खाली है तो डिपेंड ऑन गवर्नमेंट, वो आगे से नीचे से भी उठा सकती है, लेकिन पहले जो वेटिंग में जिनका नाम है उन्हीं का सिलेक्शन होता है। तो ये सभी का ग्रुप डी से रिलेटेड था। अब एक जो कमेंट, दूसरा जो कमेंट है वो है हरियाणा पुलिस एग्ज़ाम से रिलेटेड, और ये है कुशल यादव जी का है और संजय जांगरा जी का है। इन्होंने एग्ज़ाम्स के बारे में पूछा है हरियाणा पुलिस का। तो हरियाणा पुलिस जितने भी एग्ज़ाम्स हैं उनकी डेट मैंने एक वीडियो बनाई भी है, ठीक है, मोस्टली यूट्यूब चैनल पे बना रखी है कि भी उनके जो एग्ज़ाम्स है वो नवंबर से लेके और जनवरी के इकतीस जनवरी के बीच में उनके एग्ज़ाम होने हैं। और जयनारायण जी ने बता पूछा है कि सब इंस्पेक्टर सब इंस्पेक्टर की फ़िक्स डेट बताइए। तो देखो, मैं यहाँ जो यूट्यूब चैनल पे जो भी बोलता हूँ वो सच बोलने की कोशिश करता हूँ, बोलता हूँ सच, ताकि भाई, क्योंकि अगली वीडियो आप तभी देखने आओगे जब मैं सच बोलता होगा। आज मैंने झूठ बोल के कुछ व्यू ले लिए तो नेक्स्ट वीडियो पे कोई नहीं आएगा। तो जयनारायण जी, सच बात यह है, फिक्स डेट का अभी किसी को नहीं पता। हाँ, नवंबर और जनवरी के बीच में एग्ज़ाम्स है, लेकिन ये कोई नहीं बता सकता कि ये एग्ज़ाम इस तारीख को है।
तो ये इन सब के नेक्स्ट जो कमेंट है E S P clerk extraordinary जो स्पोर्ट्स पर्सन उससे रिलेटेड नरेंद्र बामल भाई का कमेंट है। तो उन्होंने पूछा था इनका रिजल्ट कब आ सकता है। तो सेम Group D waiting की सिचुएशन इनकी है, ई एस पी क्लर्क का भी, क्योंकि जो ओल्ड और न्यू पुलिस जो मैटर था वो सोल्व हो गया है, कोर्ट ने अपने हिसाब से उसका डिसीजन दिया है। तो आपका रिजल्ट भी धमाका बिल्कुल हो सकता है तीस नवंबर से पहले। तो ये नेक्स्ट कमेंट जो है, एक एक करके सभी के कमेंट, सभी के नाम भी इस वीडियो में बता रहा हूँ। नेक्स्ट है दीपक राजपूत भाई हैं और मैडम सुनीता जागलान, इन्होंने दो हज़ार पंद्रह जो पुलिस वेटिंग है इसके बारे में पूछा है। और मोस्टली इन सभी का क्वेश्चन ये है कि एक सौ अस्सी की लिस्ट लगनी थी, एक सौ सत्ताईस की क्यों आई? तो एक सौ बिल्कुल एक सौ अस्सी की लगेगी, क्योंकि जो ऑफिशियल नोटिस भी आया था कि भी एक सौ अस्सी में जर्नल में इतने लेने हैं, ठीक है, एस सी में इतने लेने हैं, अलग अलग कैटेगरी के बताए थे। एक सौ अस्सी, एक सौ सत्ताईस की लगी लगी आ, लगी है और एक सौ अस्सी बिल्कुल लिए जाएंगे एक सौ अस्सी। लेकिन फ़िलहाल ये क्लियर नहीं है कि जो बचे हुए कैंडिडेट्स हैं उनकी वेटिंग कब लगेगी। हाँ लगेगी हंड्रेड एंड वन परसेंट, क्योंकि अभी कंफर्म नहीं है। मैं यहाँ पे कोई भी डेट आपके बोल बोल के चला जाऊँ वो सही नहीं होगा। नेक्स्ट जो आया है दो हज़ार अठारह पुलिस वेटिंग से रिलेटेड है। दो हज़ार अठारह पुलिस वेटिंग की लिस्ट कब लगेगी ये पूछा है पूनम अनवाल जी ने और रामधन बोध जी ने, इन्होंने ये पूछा है। तो दो हज़ार पंद्रह की जो वेटिंग लिस्ट है, रिजल्ट आया था, वेटिंग में किसी का नाम मेरे ख्याल से नहीं था, सेम सिचुएशन दो हज़ार अठारह में थी। तो दो हज़ार पंद्रह की वेटिंग लगी है तो हंड्रेड एंड वन परसेंट दो हज़ार अठारह की वेटिंग भी लगेगी, क्योंकि जो भी जॉब्स हैं, जितनी भी जॉब्स हैं, सभी के लिए वेटिंग के लिए अच्छा टाइम चल रहा है। आप देख सकते हो सभी की वेटिंग को सरकार ले रही है, तो उनका भी। और स्टेनोग्राफर से रिलेटेड सवाल पूछा है, स्टेनोग्राफर का तो जल्द काम बनने वाला है, मैं आपको बता देता हूँ। ये बारह दो हज़ार पंद्रह कैटेगरी है, इसमें रोहित शर्मा जी ने पूछा है, मनदीप मनदीप भाई जी ने पूछा है, मनदीप कुमार, इन्होंने पूछा है कि जो स्टेनोग्राफर है एक से आठ इसमें ये कैटेगरी थी, तो इनका सिलेक्शन, तो इसका तो ऑफिशियल नोटिस आया था, आप सभी को पता है, तीस नवंबर तक का टाइम दिया गया था, तो आपको बिल्कुल भी घबराने की ज़रूरत नहीं है, आपका सिलेक्शन श्योर है, मतलब तीस नवंबर तक आपका रिजल्ट श्योर है। इसके अलावा इसमें मैं चाहता हूँ कि सभी भाइयों के कमेंट लिए जाएं, कोई भाई इसमें रह ना जाए, ठीक है। और एक जो इसमें क्वेश्चन पूछा था वो पूछा है मीनाक्षी लांबा जी ने, और मीनाक्षी लांबा जी का जो कमेंट था it's related to PGT screening test. तो चाहे पीजीटी की बात है, चाहे अदर जो एग्ज़ाम्स है HSSC के उनकी बात है, सभी का रिजल्ट सॉरी सभी के जो एग्ज़ाम्स हैं वो नवंबर से लेके जनवरी के बीच में। हाँ, अभी ये नहीं कह सकते कि पीजीटी का इस तारीख को है और पुलिस का इस तारीख को, ये नहीं कहा जा सकता, लेकिन इसके बीच में फिक्स है। सरकार कुछ भी रीज़न हो सकते हैं, लेकिन सरकार इसमें करवाना चाहती है, क्योंकि सरकार की जो प्रोग्रेस है, काम करने की जो प्रोग्रेस है वो कोविड नाइन्टीन के कारण स्टॉप हो गई थी, अब वो थोड़े इसमें जल्दी दिखाना चाहते हैं। अनूप खटाना भाई जी का कमेंट है, उन्होंने ग्रुप डी से रिलेटेड किया कमेंट किया है कि नकली तो निकलने चाहिए, उन भाई का ये कमेंट था अनूप खटाला जी। तो मैंने डिसाइड किया था अभी सभी के नाम बोले जाएंगे और सभी के कमेंट भी लिए जाएंगे। ग्रुप डी में एक भाई का रह गया था, हरिओम सैनी ने भी ग्रुप डी से पूछा था, ग्रुप डी का मैंने बता दिया है, कभी भी धमाका बिल्कुल आपका हो सकता है। और जो नेक्स्ट है इट्स रिलेटेड टू ग्यारह दो हज़ार उन्नीस की जो वैकेंसी है, कई इसमें कैटेगरीज हैं, तो डीवी से रिलेटेड पूछा है इसमें अमन चहल ने। तो देखो इसमें मुझे लगता है क्योंकि अभी आपका पहले डीवी डीवी का इसमें डीवी का रिजल्ट, ठीक है, फिर फाइनल रिजल्ट, मुझे ऐसा लगता है कभी भी हो सकता है वो तो रिजल्ट तो, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि आपकी जो प्रोसेस है वो कंप्लीट जो प्रोसेस है वो आफ्टर इलेक्शन पूरी होगी, जहाँ तक मुझे लगता है, क्योंकि रियल तो फिर HSSC को भी पता है। आगे जो इसमें एक दो क्वेश्चन और पूछे गए हैं, एक दो कमेंट किए गए हैं, वो कमेंट है दीपिका सिंह जी ने कमेंट किया है कि ग्राम सचिव की जो काम करने के बारे में पूछा, तो जो ग्राम सचिव है वो ग्राम जो अपनी पंचायत होती है उसके ऊपर होता है। और लोकेशन के बारे में पूछा, लोकेशन कहाँ हो सकती है, तो लोकेशन की जहाँ तक बात है depend on your marks, depend on your आप डिपेंड करता है क्वालिफिकेशन क्या है, प्रेफरेंस दी जाती है जिसके मार्क्स ज़्यादा होते हैं। तो ये कुछ कमेंट थे मेरे ख्याल से सभी जो भी अपनी जॉब से रिलेटेड पूछे गए थे सभी के बारे में मैंने जवाब दे दिया। तो ये कुछ कमेंट थे जो दोस्तों के आए थे और अलग-अलग जॉब्स के बारे में आए थे। तो मैंने बताया भी था कि जितने भी कमेंट आएंगे सभी सभी का जवाब दिया जाएगा। यदि बाई चांस कोई बाहर रह गया तो सॉरी, लेकिन सभी के मैंने जवाब देने की कोशिश इस वीडियो में की है। वीडियो अच्छी लगी चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। और हाँ, यदि आप हरियाणा के जितने भी एग्जाम्स हैं उनकी तैयारी करना चाहते हैं, इंग्लिश की खासकर तैयारी करना चाहते हैं, तो अपने चैनल के ऊपर हर रोज़ एक इंग्लिश प्रैक्टिस सेट प्रोवाइड करवाया जाता है और जिसमें कोशिश की जाती है उसी प्रकार के क्वेश्चन इंक्लूड किए जाएं जो कि HSSC एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। तो आप यदि वो उसका एंजॉय करना चाहते हैं, उसका फ़ायदा उठाना चाहते हैं, तो आप चैनल के विजिट कर सकते हैं और चैनल को इसी तरीके से सपोर्ट करते रहिए। Thanks for watching, thank you, good bye.